आप YouTube के साथ साथ हमारा videos India's largest free educational app Unacademy में भी देखें। वहाँ हमारे वीडियो के लेसन आ रहे हैं। वहाँ केमिस्ट्री को सीखने, समझने का अच्छा मौका मिलेगा। अनअकैडमी में टॉपिक क्लियरेंस के साथ साथ नोट्स भी होगा, एमसीक्यूज भी होंगे, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी होंगे और उनके सॉल्यूशन भी होगा। अनअकैडमी एजुकेशनल ऐप बहुत ही अच्छा माध्यम है। यहाँ पर आप कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस कर सकते हैं। इसके लिए आप सबसे पहले अनअकैडमी ऐप को प्ले स्टोर से अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लीजिए। अनअकैडमी ऐप में Vikram HAP Chemistry को सर्च कीजिए, जिससे मेरे केमिस्ट्री के लेसन मिल जाएँगे। या मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आपको अनअकैडमी के लिंक दे दिए हैं, उसे क्लिक कीजिए, आपको अनअकैडमी में मेरा लेसन मिल जाएगा।
आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप में मेरा ये नाम vikram singh Dewangan सर्च करें। vikram singh नहीं, vikram singh Dewangan, D E W A N G A N, vikram singh Dewangan search करेंगे तो मेरा जो है हिंदी मीडियम वाली क्लास स्टार्ट हो जाएगी। तो सो आप हिंदी मीडियम वाले ध्यान रखेंगे, vikram singh Dewangan सर्च करेंगे। ये मेरा चैनल है।
नमस्कार, मैं vikram singh। मैं आपको ट्वेल्थ के Annual Exam का एक क्वेश्चन पेपर दिखा रहा हूँ। इस क्वेश्चन पेपर को देखिए, इसमें शुरू में प्रश्न पेपर के लिए कुछ बातें, कुछ जानकारियाँ होती हैं। जैसे लिखा हुआ है, कृपया जाँच कर लें कि इस प्रश्न पत्र में मुद्रित पृष्ठ 15 है, यानी 15 पेपर हैं, 15, 15 पेजेस हैं, इनको देख लेने हैं। फिर सेकंड लिखा है, प्रश्न पत्र में दाहिने हाथ की ओर दिए गए कोड नंबर को छात्र उत्तर पुस्तिका के मुख्य पृष्ठ पर लिखें। जो यहाँ पर जो एक कोड दिया गया होगा, यहाँ पर ये कोड लिखा गया, कोड नंबर 56/2। इस कोड को आपको लिखना है किसमें, उत्तर पुस्तिका में, यानी कि आंसर शीट पर लिखना है। सेकंड बोला गया है, कृपया जाँच करने कि इस प्रश्न पत्र में 30 प्रश्न हैं, यानी कि क्वेश्चन जितने आपको यहाँ पर बताया गया है उतने क्वेश्चन है कि नहीं, है कि नहीं, उसे चेक कर लें। फिर उसके बाद आप देखें, कृपया प्रश्न का उत्तर लिखना शुरू करने से पहले प्रश्न का क्रमांक अवश्य लिखें। यहाँ पर याद रखिएगा, जब भी आप आंसर लिखते हैं तो इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आप क्वेश्चन नंबर उस ऊपर पहले लिखें, फिर उसका आंसर लिखें। फिर बातें आती है, इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए 15 मिनट का समय दिया जाता है।
यानी आपका टाइम शुरू जब होगा उससे पहले आपका पंद्रह मिनट का आपके पास टाइम दिया गया है, उस टाइम का बिल्कुल पालन करें। प्रश्न पत्र का विवरण शुरू में दस पंद्रह टेन फिफ्टीन बजे किया जाएगा, यानी कि इसका वितरण जो है, प्रश्न पत्र का वितरण जो है सुबह दस बज के पंद्रह मिनट पे किया जाएगा और लिखा हुआ है दस पंद्रह से दस तीस बजे तक छात्र केवल प्रश्न पत्र को पढ़ेंगे और इस अवधि के दौरान वे उत्तर पुस्तिका पर कोई उत्तर नहीं लिखेंगे। यानी आपको आंसर शीट दिया गया है, उसमें सिर्फ ये कोड लिखेंगे और साथ में उस उत्तर पुस्तिका पर जो रोल नंबर है, बाकी चीज़ें हैं, जो इन्फॉर्मेशन है, वो सारी चीज़ें लिखा जाएगा। और पंद्रह मिनट पहले यानी टेन फिफ्टीन से टेन थर्टी के टाइम तक आप क्वेश्चन पेपर को पढ़ना है आपको, और वो पढ़ने के बाद आप आगे बढ़ेंगे। फिर ये जो बातें कही गई है ये आपको क्वेश्चन पेपर को खोलना, आंसर शीट को खोलने से पहले की बातें हैं। फिर उसके बाद इसमें कुछ बातें हैं, देखें थ्योरी के क्वेश्चन पेपर है केमिस्ट्री का, लिखा हुआ है इसमें निर्धारित समय जो दिया गया है तीन घंटे का दिया गया है और अधिकतम जो मार्क है, मार्क्स है, मैक्सिमम मार्क्स है सेवेंटी मार्क्स का है। आगे देखें जो क्वेश्चन पेपर रहेगा उसमें जो क्वेश्चन पेपर का कोड है ये प्रिंट रहेगा। इसके लिए जनरल इंस्ट्रक्शंस क्या है वो देखें, सामान्य निर्देश क्या होते हैं। बोला गया है सभी प्रश्न अनिवार्य है। फिर सेकंड बात यह आती है कि प्रश्न संख्या एक से आठ तक अति लघुत्तरी है, यानी वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है, short very short answer question है। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक मार्क्स दिया जाएगा। फिर बोला गया है, थर्ड बातें ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन से एटीन तक लघुत्तरी प्रश्न है, यानी कि शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है। प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक दिए गए हैं, तो आप समझेंगे एक से आठ के लिए एक अंक और नौ से अठारह के लिए दो अंक, दो मार्क्स। इसी तरह से प्रश्न पत्र 19 से 27 तक की लघुत्तरी प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर 19 से 27 तक की लघुत्तरी प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के लिए तीन अंक हैं। फिर बताया गया है कि प्रश्न संख्या एट, ट्वेंटी एट से 30 तक दीर्घ उत्तरी प्रश्न है, यानी very long answer type question है। प्रत्येक प्रश्न के लिए पाँच अंक दिए जाएँगे। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, आवश्यकता अनुसार आप लॉग टेबल का प्रयोग कर सकते हैं, यानी आप वहाँ पर जो एग्जामिनर है उनसे आप लॉग टेबल की मांग कर सकते हैं यदि आपको आवश्यकता हो तो, लेकिन कैलकुलेटर का उपयोग जो है उसकी अनुमति आपको नहीं मिलेगी। इतनी बातें आप हमेशा ध्यान रखें। इसके बाद आपको नीचे क्वेश्चंस मिलेंगे।
हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ मिलेगा, सारे इंस्ट्रक्शन, सारे क्वेश्चन, सारे बातें। अब मैं एक साल का क्वेश्चन को मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। आप इस क्वेश्चन के लिए इनके आंसर की बात करें तो सारे क्वेश्चन का आंसर मैं अनअकैडमी में डाल रहा हूँ। आप क्रैश अनअकैडमी के क्रैश कोर्स जो है उस कोर्स में जाकर के आप देखिएगा तो इनके क्वेश्चन, इस क्वेश्चन के आंसर उसमें मिलेंगे। सबसे पहले लिखा हुआ है, पहला क्वेश्चन है, अधिशोषण सदैव ऊष्माक्षेपी क्यों होता है? Why is absorption, absorption, sorry, why is adsorption always exothermic? Second है, निकल के शोधन के लिए प्रयुक्त विधि का नाम लिखिए। थर्ड क्वेश्चन है, NO2 क्यों डबल अणु बनाता है यानी कि डाइमर बनाता है? Why does NO2 dimerize? Question number four, आणविक बलों के आधार पर नियोप्रीन किस प्रकार का बहुलक है? आप इन सबका आंसर सोच के रखिए और फिर उसके बाद अनअकैडमी में जो आंसर दे रहा हूं उस आंसर को वहां पर से मिलान कर लीजिए। माल्टोज के जल अपघटन के उत्पाद क्या है? मैं आपको कह रहा हूं कि बार बार कि अनअकैडमी में मैं क्वेश्चन दे रहा हूं, इस क्वेश्चन का आंसर दे रहा हूं और उस आंसर का मिलान करिए और आप कितने परसेंटेज आपका सही राइट है, सही है या राइट है आंसर, उसका पता लगाइए। तो इन सब का आंसर अनअकैडमी ऐप में मैं दे रहा हूं। अभी आपको क्वेश्चन पेपर इसलिए दिया जा रहा है कि इन क्वेश्चंस को आप सॉल्व करके रखिए ताकि आप अनअकैडमी से आंसर हासिल कर सकें। फोर क्लोरोपेंटेन टू ओन की संरचना लिखिए। निम्न जोड़े में किरेल अणु को पहचानिए। ये दो मॉलिक्यूल दिया गया है, इसमें किरेल मॉलिक्यूल कौन सा है ये पहचानना है आपको। इसमें वन मार्क्स मिलेगा। ये इसमें शॉर्ट आंसर है, बहुत शॉर्ट आंसर है। एक शब्द में आंसर दे सकते हैं, दो दो शब्द में आंसर दे सकते हैं, एक छोटी सी वाक्य में आंसर दे सकते हैं। प्राथमिक एरोमेटिक एमीन के डाइएजोटिक डाइएजोनियम लवणों में परिवर्तन को किस नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न बहुलकों को प्राप्त करने के लिए प्रयुक्त एकलकों के नाम लिखिए। फर्स्ट है टेरिलीन, सेकंड है nylon six six. Question number ten, निम्न के कार्य का वर्णन कीजिए। कॉपर मैट से कॉपर के निष्कर्षण में SiO2 का कार्य क्या है? फेन प्लवन प्रक्रम में, फेन प्लवन फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस में NaCN का क्या कार्य है? क्वेश्चन नंबर टेन, टेन हो गया, इलेवन, निम्न समीकरणों को पूरा कीजिए। First, Ag plus PCl5, इनके रिएक्शन से क्या प्रोडक्ट बनेगा इसे बताना है आपको। सेकंड है CaF2 plus H2SO4, इससे आपको क्या प्रोडक्ट प्राप्त होंगे बताना है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न की संरचनाएँ बनाइए, एक्स ई एफ फोर और H C L O four. Next question है, जब चुंबकीय आघूर्ण विपरीत दिशाओं में कार्यकारी हो और एक दूसरे के प्रभाव को अप्रभावित कर रहे हों तो किस प्रकार का चुंबकत्व देखा जाता है, लिखिए। आपको हमेशा याद रखना पड़ेगा कि जो क्वेश्चन दिया गया है वो क्वेश्चन किस टॉपिक से है, किस चैप्टर से रिलेट करता है, किस टॉपिक से है, ये सब आपको पता होना चाहिए, या क्वेश्चन देखते ही वो दिमाग में आ जाए तो फिर सेकंड पार्ट हो जाता है कि उसका आंसर दे पाएंगे। चलिए फिर लिखा हुआ है क्वेश्चन थर्टीन का सेकंड, कौन सा रस समीकरण मिति दोष क्रिस्टल के घनत्व को नहीं बदलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न पदों को परिभाषाएं दीजिए, निम्न पदों की परिभाषाएं दीजिए। तो इसके लिए आपको डेफिनेशन देना है। Define the following terms. First है ईंधन सेल, फ्यूल सेल, सीमाबद्ध मोलर चालकता लैम्डा एम नॉट यानी लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी। निम्न अभिक्रिया की क्रियाविधि लिखिए। C H three C H two O H H B R के साथ रिएक्शन होता है और बनता है C H three C H two B R plus H two O. तो इनकी मैकेनिज्म लिखना है, रिएक्शन तो आपको दे दिया गया है, इसमें टू मार्क्स मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर सोलह, एक रासायनिक अभिक्रिया आर से पी के लिए, यानी कि रिएक्टेंट are है, प्रोडक्ट पी है, के लिए समय टी के प्रति सांद्रता यानी प्रति सांद्रता आर में परिवर्तन को इस ग्राफ में दर्शाया गया है, यानी टाइम के साथ साथ इसकी सांद्रता में यानी कि इसकी कॉन्सेंट्रेशन में जो परिवर्तन होते हैं उसको इस तरह दर्शाया गया है। टाइम बढ़ती जा रही है और सांद्रता में कमी होती जा रही है और ग्राफ इस तरह से जा रहा है। इस बेस पर आपको यह बताना है कि ये यह अभिक्रिया किस कोटि की है और दूसरी बात बताना है वक्र की प्रवणता यानी ढलान क्या होगी, इसका ढलान क्या होगी ये बताना है। आगे का प्रश्न है, घनत्व 2.8 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब का एक तत्व फलक केंद्रित घनीय घनीय प्रकार का मात्रक सेल बताता है। मतलब मैं इसको दोबारा पढ़ता हूं, घनत्व 2.8 ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब का एक तत्व फलक केंद्रित घनी है, मतलब फेस सेंटर्ड क्यूबिक सेल है, एफसीसी प्रकार का यूनिट सेल है, जिसके किनारे की लंबाई four into ten to the power minus eight centimetre है। कोर की लंबाई, ए की लंबाई जो है four into ten to minus eight centimetre है। इस तत्व का मोलर द्रव्यमान ज्ञात कीजिए, यानी कि इसकी मोलर संहति मोलार मास आपको पता लगाना है इस एलिमेंट का। एवोगेड्रो नंबर आपको याद रहता है, यहाँ पे दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 18, इस अभिक्रिया से संबंधित समीकरण लिखिए। जो रिएक्शन यहाँ पर नाम दिया गया है, नेम रिएक्शन, उस रिएक्शन को लिखना है। राइमर टीमन अभिक्रिया क्या है वो लिखना है और विलियमसन सिंथेसिस क्या है उन्हें लिखना है। फिर लिखा हुआ है निम्नलिखित पदों को परिभाषित कीजिए। फर्स्ट है ग्लाइकोसाइडिक आबंध, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, प्रतीप शर्करा, invert sugar, oligosaccharide, oligosaccharides. Question number 20 देखें, कुछ बातें इसमें से आपको समझना है। विश्व स्वास्थ्य दिवस के अवसर पर डॉक्टर सतपाल ने पास के गाँव में रहने वाले धनहीन किसानों के लिए एक स्वास्थ्य कैंप लगाया। जाँच के बाद उसे यह देखकर धक्का लगा कि बार-बार कीटनाशकों के संपर्क में आने के कारण किसानों में से अधिकों को कैंसर का रोग हो गया था। उनमें से बहुतों को मधुमेह भी हुआ था। मधुमेह मतलब होता है डायबिटीज हो गया था। उन्होंने इनमें धन मुक्त औषधि बांटी, यानी कि जिसमें, अ, फ्री में उन्होंने कुछ औषधियां बांटी। डॉक्टर सतपाल ने इस बात की सूचना तत्काल national human rights commission NHRC को दिया। एनएचआरसी ने के सुझावों पर सरकार ने निर्णय लिया कि डॉक्टरी सहायता और वित्तीय सहायता लोगों को दी जाए और भारत के सभी गांवों में घातक रोगों के प्रभाव को रोकने के लिए अत्यधिक सुविधा वाले अस्पताल खोले जाएँ। अब यहां पर कुछ बातों का जवाब देना है इस सेंटेंस के बेस पर। पहला, डॉक्टर सतपाल और बी एनएचआरसी द्वारा दर्शाई गई मान्य बातें क्या है। दूसरी बातें, अंतिम कैंसर में पीड़ा से बचने के लिए मुख्यतः कौन सी पीड़ानाशक औषधियां प्रयुक्त की जाती है। थर्ड है, मधुमेह के रोगियों के लिए सुझाए गए कृत्रिम मधुकारों में से किसी एक का उदाहरण दीजिए। मतलब यहां पर आर्टिफिशियल मिठास उत्पन्न करने वाले ऐसी कौन सी चीज़ है दिया जाए जिससे उनको मधुमेह रोगियों को मीठा, अ, जो है, जो जैसे शक्कर वगैरह है या ग्लूकोज है, इसका सेवन से वो बच सके। क्वेश्चन नंबर 21, तृतीयक एमीन निम्नलिखित के कारण लिखिए। तृतीयक एमीन की तुलना में प्राथमिक एमीनों के क्वथनांक उच्चतर होते हैं, ऐसा क्यों है ये बताना है आपको। सेकंड है, एनिलिन फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया नहीं देती है, बताना है कि क्यों नहीं देती है एनिलिन फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। थर्ड है, जलीय विलयन में C H three thrice N की तुलना में C H three twice N H अधिक क्षारीय होती है।
यानी तृतीयक एमीन की तुलना में द्वितीयक एमीन अधिक क्षारीय होती है क्यों? इसका जवाब आपको देना है। फिर क्वेश्चन है इस तरह का, जिसमें एबीसी की संरचनाएँ आपको देना है। फर्स्ट है C six H five N O two, इसकी reaction S N plus H C L से होने पर ए बनता है। ए की रिएक्शन 273 केल्विन पर N A N O two plus H C L से होने पर बी बनता है। बी की रिएक्शन एच टू ओ से होने पर सी बनता है। सेकंड क्वेश्चन है, तो यहाँ पर ए बी सी क्या है वो बताना है और उसकी संरचनाएँ देना है। सेकंड क्वेश्चन है C H three C N H two O अम्लीय माध्यम में रिएक्शन होने पर ए है वो क्या है आपको पता लगाना है, और इसकी रिएक्शन एन एच थ्री से कराने पर बी क्या है इनका पता लगाना है। ब्रोमीन और के ओ एच के साथ इनकी रिएक्शन कराने पर सी बनता है और सी क्या है इनका पता लगाना है आपको reaction wise. Question number 22, निम्न में से प्रत्येक अभिक्रिया के लिए एक हैलोजनी उत्पादों की संरचनाएँ बनाइए। इनके रिएक्शन PCl5 से कराते हैं तो कौन सा कंपाउंड बनेगा इसे लिखना है प्रोडक्ट में। फिर इनकी क्रिया HBr से कराते हैं तो क्या बनेगा इन्हें भी आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 22 का बी क्वेश्चन है, निम्न युग्मों में से कौन सा हैलोजनी यौगिक SN2 अभिक्रिया में अधिक तीव्रता से अभिक्रिया करेगा? फर्स्ट है CH3Br अथवा CH3I, second है C H three thrice C C L अथवा C H three C L. ये दो क्वेश्चन है, इनका इंग्लिश में लिखा हुआ क्वेश्चन है। अभिक्रिया M G S, M G solid की reaction C U plus two जलीय विलयन के साथ कराने पर M G plus two जलीय विलयन मतलब एक्वस प्राप्त होता है और साथ में सी यू एस यानी सी you solid. तब इसके लिए आपको कैलकुलेट करना है डेल्टा आर जी नॉट। इस तरह से ई सेल की वैल्यू जो है इस, इस सेल की वैल्यू होगी, इस सेल की इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगी प्लस 2.71 वोल्ट और फैराडे कांस्टेंट होगा, 1 फैराडे is equal to होता है 96,500 कूलम पर मोल। अपोलो अंतरिक्ष प्रोग्राम के लिए विद्युत शक्ति उपलब्ध कराने के लिए प्रयुक्त सेल के प्रकार का नाम लिखिए। इसमें ऐसा कौन सा सेल है जो उपयोग किया गया था अपोलो में, उनका नाम लिखना है। क्वेश्चन है 24, निम्न आयतन अवस्था में SO2Cl2 के प्रथम कोटि के तापीय विघटन के दौरान निम्नलिखित आंकड़े प्राप्त हुए। SO2Cl2 gas, SO2 gas plus Cl2 gas, यह रिएक्शन हुआ।
यह प्रथम कोटि अभिक्रिया है। फिर यह बोला गया है, यह डेटा दिया गया है कि पहले प्रारंभिक समय में समय ज़ीरो टाइम पर यहाँ पर दाब जो था, कुल दाब जो था 0.4 है और फिर लिखा हुआ है सेकंड 100 सेकंड बाद इनका हुआ 0.7। वेग नियतांक परिकलित करना है, log 4 is equals to यह होता है, log 2 is equals to यह होता है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। इमल्शन क्या है, इसके विभिन्न प्रकार क्या हैं, प्रत्येक प्रकार का एक उदाहरण दीजिए। इमल्शन कितने प्रकार का होता है वो बताना है और इसके उनके एक एक उदाहरण देना है आपको, और इमल्शन क्या होते हैं ये बताना है। 25 नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 26 देखें, निम्नलिखित के कारण दीजिए। C H three thrice P O को पाया तो पाया जाता है, परंतु C H three thrice N double bond O नहीं मिलता है, क्यों? जवाब आपको देना है। क्वेश्चन सेकंड है 26 का, इलेक्ट्रॉन प्राप्त करने की ऋणात्मक चिन्ह वाली एंथैल्पी का मान सल्फर की अपेक्षा ऑक्सीजन के लिए कम है। यहां पर लिखा है इलेक्ट्रॉन प्राप्त करने की ऋणात्मक चिन्ह वाली एंथैल्पी का मान सल्फर की अपेक्षा ऑक्सीजन के लिए कम है। इसका क्या मतलब है इन्हें आपको बताना है। फिर देखें H3PO3 की अपेक्षा H3PO2 अधिक प्रबल अपचायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 27, संकर C R N H three four C L two bracket close करके C L, I U P A C नाम इनका बताना है। संकर C O E N thrice three plus किस प्रकार की समानता दर्शाता है? E N ethane one two diamine, E N का मतलब यहां पता है, जिसको एथिलीन डाई एमीन भी कहते हैं। N I C L four two minus क्यों अनुचुंबकीय होता है जबकि एन आई सी ओ फोर प्रतिचुंबकीय होता है? आपको इसका एटॉमिक नंबर भी दे दिया गया है, इनको यहां पर प्रूफ करना है। थ्री मार्क्स के क्वेश्चन है दोनों के लिए। आप क्या करेंगे आपको पता होगा, मैंने कहा इन सारे क्वेश्चंस का उत्तर मैं आपको या इनका सॉल्यूशन मैं आपको अनअकैडमी में दे रहा हूं, क्रैश कोर्स में, क्रैश कोर्स फॉर ट्वेल्थ के लिए दे रहा हूं, तो उनमें आप जाकर के आप जरूर देखें इनको। निम्न अभिकारकों से C H three C H O की अभिक्रिया करने पर बने उत्पादों को लिखिए। इनकी रिएक्शन आप इनके साथ कराते हैं, एच सी एन के साथ, एन एच टू ओ एच के साथ, तनु एन ए ओ एच की उपस्थिति में C H three C H O के साथ। तो क्या बनेगा इनका प्रोडक्ट आप बताएंगे।
फिर इसके लिए आपको एक और क्वेश्चन है इसमें। निम्न यौगिकों में, निम्न यौग, यौगिक युग्मों में अंतर दिखाने के लिए सरल रासायनिक परीक्षण लिखिए। बेंजोइक अम्ल और फिनॉल में क्या अंतर है, इसको दर्शाने के लिए रासायनिक समीकरण एक बताना है आपको। प्रोपेनल और प्रोपेनोन में क्या अंतर है, निम्न के कारण लिखिए। एसिटिक एसिड की तुलना में क्लोरोएसिटिक एसिड अधिक प्रबल अम्ल है, तो इनके बारे में आपको जानकारी देना है। कार्बोक्सिलिक अम्ल कार्बोनिल समूह की अभिक्रियाएँ नहीं देता है। कार्बोक्सिलिक अम्ल कार्बोनिल समूह की अभिक्रियाएँ नहीं देता है, कारण बताना है कि ऐसा क्यों नहीं देता है। निम्न नाम धारित अभिक्रियाओं के लिए रासायनिक समीकरण लिखिए। रोजनमुंड अपचयन और कैनिज़ारो अभिक्रिया। C H three C H two C O C H two C H three और C H three C H two C H two C O C H three में से कौन आइडोफॉर्म परीक्षण देता है? इसके आंसर आपको देने हैं। यह क्वेश्चन है। निम्नलिखित पदों की परिभाषाएँ दीजिए। मोलारता, मोलर उन्नयन स्थिरांक, मोलारिटी और मोलल एलिवेशन कांस्टेंट। एक जलीय विलयन में प्रति लीटर विलयन में 15 ग्राम यूरिया मोलर द्रव्यमान 60 ग्राम पर मोल घुलित है। इस विलयन का परासरण दाब जल में ग्लूकोज मोलार द्रव्यमान 180 ग्राम पर मोल के एक विलयन के समान समपरासरी है। एक लीटर विलयन में उपस्थित ग्लूकोज का द्रव्यमान परिकलित कीजिए। अथवा इथेनॉल और एसीटोन का मिश्रण किस प्रकार का विचलन दर्शाता है, कारण दीजिए। जल में ग्लूकोज मोलार द्रव्यमान 180 ग्राम होता है इसका, के एक विलयन का लेबल लगा है 10% द्रव्यमान अनुसार। इस विलयन की मोललता मोलरता क्या होंगे बताइए। विलयन का घनत्व 1.2 ग्राम पर मोल ग्राम मोलार पर लीटर है।
निम्नलिखित समीकरणों को पूरा कीजिए। First C R two O seven minus two plus two O H minus. Second है M N O four minus plus four H plus plus three electron. इन समीकरणों को पूरा करना है। निम्न के कारण लिखिए। जिंक को संक्रमण तत्व नहीं माना जाता है, क्यों? संक्रमण धातु बहुत से संकर बनाते हैं। Third, M N plus three से एम एन प्लस टू युग्म और सी आर प्लस थ्री से सी आर प्लस टू युग्म से कहीं अधिक ई नॉट दर्शाता है। इनसे यह अधिक, क्या बोला गया है, युग्म से ये युग्म से ये अधिक ई नॉट की वैल्यू दर्शाता है, क्यों? क्वेश्चन और देखें। संरचना परिवर्तनशीलता और रासायनिक अभिक्रियाशीलता के संदर्भ में लेंथेनाइडो और एक्टिनाइडो के बीच अंतर क्या है? संरचना परिवर्तनशीलता और रासायनिक अभिक्रियाशीलता के संदर्भ में दोनों के में के मध्य क्या अंतर है वो बताना है, भेद क्या है बताना है, डिफरेंस क्या है बताना है। लेंथेनाइड श्रृंखला के उस सदस्य का नाम लिखना है जो प्लस फोर ऑक्सीकरण अवस्था दिखाने के लिए प्रसिद्ध है। निम्न समीकरण को पूरा कीजिए। इस समीकरण को आपको कंप्लीट करना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एन प्लस थ्री और सी आर प्लस थ्री में कौन सा अधिक अनुचुंबकीय है और क्यों, यह बताना है आपको। इस तरह से जो आपको क्वेश्चन दिया गया है इन सारे प्रश्नों को, को हल करके पहले देखना है। और एक ही पेपर है ये, कोई दो पेपर नहीं है। आप समझ रहे होंगे कितनी कितनी उसमें पकड़ रहता है क्वेश्चंस में, कितने सारे प्रश्न वो पकड़ लिया जाता है और कितनी सारी बातों को आपसे पूछा जाता है। और आपको गहराई में पढ़ना है। ऐसा नहीं कि कोई भी क्वेश्चन पेपर जो है दोबारा रिवाइज होता है। हाँ, कुछ क्वेश्चंस रिवाइज होते रहते हैं और उसका कॉन्सेप्ट रिवाइज होते रहता है। ऐसा भी नहीं कि हर बार नए क्वेश्चन आते हैं, लेकिन आपको तैयारी पूरा रखना है। अभी आप टेस्ट कर लीजिए कि आपको संपूर्ण केमिस्ट्री में कितनी आपकी तैयारी हुई है और इन प्रश्नों के आंसर देने में आपको क्या कठिनाई आ रही है और क्या सरलता हो रही है। ऐसे ही कुछ क्वेश्चन पेपर भी आगे लाते रहूँगा मैं आपको देने के लिए, लेकिन इनके आंसर, इनके सॉल्यूशन मैं आपको अनअकैडमी में दूँगा, क्योंकि वहाँ पे कम टाइम पे ज़्यादा से ज़्यादा आंसर दिया जा सकता है। और वहाँ पर मैं ध्यान रखूँगा कि ज़्यादा एक्सप्लेन ना करते हुए उनके आंसर देने की कोशिश करूँगा ताकि आपको आंसर मिल जाए। वहाँ पर क्या करेंगे कि उसके आंसर आपको समझाऊँगा हल्का सा, और उसके बाद उनका आपको जो भी नोट्स होगा उसको आप स्क्रीनशॉट लेकर के उन्हें आप स्टोर करते जाएँगे और उसको गहराई से स्टडी करेंगे। तो हम मिलेंगे अनअकैडमी के आंसर शीट में, यानी अनअकैडमी में क्रैश कोर्स में। तब तक के लिए अलविदा, नमस्कार।
नमस्कार, मैं vikram singh। मेरे पास अक्सर फ़ोन आ रहे हैं कि सर आपके चैनल के सारे वीडियोस नहीं मिल रहे हैं और जो वीडियो मिल रहा है वो पूरी तरह से हमें नहीं मिल रहे हैं, सारे वीडियोस नहीं मिल रहे हैं, लाइन से नहीं मिल रहे हैं, आगे पीछे मिल रहे हैं। तो मैं आपको कहूँगा कि मेरे वीडियोस को देखने के लिए सबसे पहले यूट्यूब में जा कर के Vikram HAP Chemistry सर्च करें तो मेरे वीडियोस खुल जाएंगे, मेरे चैनल खुल जाएगा। किसी एक वीडियो को आप ओपन करें। यदि आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके साइड में बेल आइकॉन है उसे दबा दीजिए। अब आप इस तरह से काम करें। फिर आप, अब आप यूट्यूब बंद कर दीजिए। फिर इस प्रकार से आप यूट्यूब चालू करें। जब यूट्यूब चालू हो जाए तो आप यहाँ पर जो ऊपर साइड में आपका ये आइकॉन बना हुआ है, इस जगह पर जा करके आप क्लिक करें तो आएगा माई चैनल। जैसे ही माई चैनल आता है उसको क्लिक करेंगे तो ये देखिए नीचे की तरफ आता है सब्सक्रिप्शंस। सब्सक्रिप्शंस को क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे चैनल मिल जाएंगे जिसको आपने सब्सक्राइब किए होंगे। इसे आप ऊपर करते जाइए तो यहाँ पर किसी एक जगह पे मेरा चैनल दिखेगा और मेरा फोटो दिखेगा, उसको क्लिक करेंगे तो मेरे चैनल खुल जाएंगे। इसमें होम मिलेगा, वीडियो मिलेगा, प्लेलिस्ट मिलेगा। तो आप प्लेलिस्ट को क्लिक कीजिए। जब प्लेलिस्ट को क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत सारे फोल्डर्स मिलेंगे। तो सबसे पहले आप काम करें कि प्री बेसिक केमिस्ट्री क्लासेस और बेसिक केमिस्ट्री को देख लें यदि आप शुरुआत कर रहे हो केमिस्ट्री में तो। फिर उसके बाद आपको जो मर्जी होगा उसमें से जिस फोल्डर को आपको क्लिक करना है कर लीजिए। उस फोल्डर को जब ओपन करेंगे तो मेरे सारे उस फोल्डर से रिलेटेड या उस टॉपिक से रिलेटेड, उस चैप्टर से रिलेटेड जो, जो भी वीडियो अपलोड होगा वो सारे वीडियोस खुल जाएंगे। फिर उसे लाइन से आप पढ़िए, वॉल्यूम 1, वॉल्यूम 2, वॉल्यूम 3, इस तरह से आप लेक्चर वाइज या वॉल्यूम वाइज आप आगे बढ़ सकते हैं। तो यही एक तरीका है जिससे आप वीडियोस देख सकते हैं, सारे वीडियोस देख सकते हैं। धन्यवाद।